अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपनी YouTube की वीडियोस पर clickable link कैसे लगा सकते हैं। मिसाल के तौर पे कि आपकी वीडियो प्ले हो रही हो और ऊपर कोई चीज़ सामने आए, कोई बॉक्स या कोई लिंक सामने आए जिस पे आप क्लिक करें और वो क्लिक लिंक जो है वो आपको आपकी वेबसाइट तक ले जाए, यानी कि clickable link on your YouTube videos। तो आज हम इस पर डिटेल से बात करेंगे, कैसे लगाएंगे, इसका तमाम तरीक़ाकार आपको गाइड किया जाएगा। तो आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, सबसे पहले इसके लिए आपको करना यह है कि आपने जाना है अपने YouTube channel में। YouTube channel में जाके जाना है YouTube studio में। जब आप YouTube studio पे क्लिक करेंगे तो आपका चैनल का जो मेन इंटरफेस है वो खुल जाएगा। उसके बाद आप जाएंगे कंटेंट में। तो फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पे मेरे जो वीडियोस हैं वो सारे नज़र आ रही हैं। आपने भी जिस वीडियो पे अगर कोई clickable जो लिंक है वो लगाना है तो आप उस वीडियो को सामने खोल लेंगे। मिसाल के तौर पे ये मेरी वीडियोस नज़र आ रही हैं, तो मैं इस वीडियो पे एक लिंक लगाना चाह रहा हूँ जो मेरी ट्रैफिक को, यूट्यूब ट्रैफिक को मेरी वेबसाइट पे लेके जाए। तो इसके लिए मैं इसको करूँगा एडिट। इस वीडियो को मैंने एडिट किया। एडिट करने के बाद आप जाएंगे दाएं तरफ, यहाँ पे एक ऑप्शन नज़र आ रहा है कार्ड्स का। तो ये कार्ड्स का ऑप्शन बहुत से लोगों ने इस्तेमाल किया होगा, लेकिन किसी ने इसको एक्सटर्नल लिंक के लिए शाज़ व नादिर ही इस्तेमाल किया हो। तो इस कार्ड का ऑप्शन ये बहुत मज़ेदार ऑप्शन है। यहाँ पे आप फॉर एग्जांपल मैं 3 मिनट जब वीडियो के हो जाएं तो मैं ये नाज़रीन को इस वीडियो में मैं भी मतलब बताता हूँ कि आप ऊपर मेरा लिंक आ रहा है, इस पर क्लिक करके मेरी वेबसाइट विजिट कर लें। तो इसके लिए आप यानी एक एक्सटर्नल लिंक लगाएंगे तो वो किस तरह से लगाएंगे, आपने क्लिक करना है प्लस के निशान पे क्लिक। तो यहाँ पे अगर आप वीडियो पे क्लिक करेंगे तो आपकी वीडियो आ जाएगी, प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे तो प्लेलिस्ट, अगर चैनल पे क्लिक करेंगे तो चैनल का लिंक आ जाएगा। और अगर आप लगाना चाहते हैं एक्सटर्नल वेबसाइट का कोई लिंक तो क्लिक करेंगे इस लिंक पे। देखें दोस्तों, मैंने जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे वो एक वेबसाइट मांग रहा है, कोई वेबसाइट मुझे यहाँ पे दर्ज करनी होगी, लेकिन उससे पहले वो एक बात क्लियर कर रहा है कि स्पेसिफिक जो लिंक है वही आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। You can only link the approved websites. तो दोस्तों, ये अप्रूव्ड वेबसाइट्स कौन सी हैं और आपने अपनी अपनी वेबसाइट को कैसे अप्रूव्ड कराना है यूट्यूब के साथ, कैसे एफिलिएट करना है, तो इसके लिए इसका तरीकाकार भी मैं आपको बता देता हूँ। आप न्यू टैब में जाएंगे, यहाँ पे एक नेक्स्ट टैब पे, और यहाँ पे आप लिखेंगे यूट्यूब। आप अपने यूट्यूब को खोलने के बाद आप अपना खोलेंगे यूट्यूब चैनल। चैनल में जाएंगे आप अपने यूट्यूब स्टूडियो में। यूट्यूब स्टूडियो में जाने के बाद आप जाएंगे अपने चैनल की सेटिंग में। सेटिंग नज़र आएगी। सेटिंग में जनरल के नीचे का ऑप्शन है चैनल का, चैनल पे आप क्लिक करेंगे। चैनल पे क्लिक करने के बाद जाएंगे आप एडवांस सेटिंग में।
एडवांस सेटिंग में नीचे जाएंगे, सबसे नीचे आपको ऑप्शन आएगा एडवांस चैनल सेटिंग। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक न्यू टैब ओपन हो जाएगी, जिसमें दोस्तों आपसे कहेगा कि आपने कौन सी वेबसाइट को एसोसिएट करवाना है। उसका आप लिंक यहाँ पे कॉपी करेंगे और उसको कर देंगे अप्लाई के लिए क्लिक। दोस्तों मैंने यहीं पे अभी एक अपना ब्लॉग का लिंक लगा के अप्लाई किया है, तो इस वजह से मेरा यहाँ पे पेंडिंग, रिफ्रेश और रिमूव का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपने अपनी साइट नहीं लगाई होगी तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आएगा अप्लाई का। आप अपनी वेबसाइट को यहाँ पे लिखेंगे और उसके बाद कर देंगे अप्लाई। जैसे ही अप्लाई करेंगे तो आपके सामने जो सेम इंटरफेस है वो सामने नजर आएगा, लेकिन आपकी वेबसाइट जो है वो फौरी तौर पे आपके यूट्यूब चैनल के साथ एसोसिएट नहीं होगी। उसके लिए आपको करना होगा वेरीफाई। आपको वेरीफाई करना होगा कि आपकी ये वेबसाइट, आप इसी वेबसाइट के ऑनर हैं भी या नहीं हैं। तो इसके लिए आप क्लिक करेंगे वेरीफाई पे। जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है वो गूगल का वेब मास्टर वेरिफिकेशन टूल सामने खुल के नजर आ जाएगा। यहाँ पे वो सबसे पहले कह रहा है कि HTML file को अगर आपने डाउनलोड करना है तो इस पर क्लिक करें। तो आपने इस पर, अगर आपके पास कोई वेबसाइट है तो आपने HTML file पे क्लिक करना है, इसको डाउनलोड करना है, उसमें जो जावा HTML है इसको कॉपी करके अपनी वेबसाइट के हेड में पेस्ट निकालना है और उसको सेव कर देना है। और उसके बाद आपने आ जाना है यहाँ पे। अब जब आप यहाँ पे आएंगे तो आपकी जो रिक्वेस्ट अप्रूवल है वो उसका टाइम होता है वो मे बी 24 से 48 घंटे, फिर ज़्यादा से ज़्यादा वो विद इन 5 वर्किंग डेज में आपकी जो वेबसाइट है वो अप्रूव्ड हो जाएगी और एसोसिएटेड भी हो जाएगी। और अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं वेब ब्लॉगर और आपके पास कोई ब्लॉग स्पॉट है, आप उसको वेरिफिकेशन करना चाह रहे हैं तो उसका काम ज़्यादा आसान है। आपने सिंपल सेम जो आपका यूट्यूब में गूगल या जीमेल का अकाउंट लॉगिन है, आपने अगर उसी पे कोई ब्लॉग स्पॉट बनाया हुआ है तो आपने जिस तरह से ये सामने लिंक नज़र आ रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका लिंक जो है वो वेरीफाइड हो जाएगा। तो आपका अगर लिंक जैसे ही वेरीफाइड होगा तो आपको ये चाहे जो वेबसाइट है वो एसोसिएशन के लिए नेक्स्ट प्रोसीजर में चली जाएगी। जब नेक्स्ट प्रोसीजर में चली जाएगी तो वो विद इन 24 से 48 आवर्स में वेरीफाइड हो जाएगी। जैसे ही आपकी वेबसाइट अप्रूव्ड होती है तो इसके लिए आपने सिंपल सेम प्रोसेस है, यहाँ पे प्लस के निशान पे क्लिक करना है, लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने अपनी वेबसाइट डाल देनी है और उसका लिंक डाल देना है। मिसाल के तौर पे आपने एक वीडियो बनाई है और उस वीडियो में आप डिफरेंट चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, तो आप दरमियान में सबसे पहले आप मैं बात कर लेता हूँ किसी एजुकेशन सेक्टर की, तो आप कह रहे हैं कि हम यहाँ पे बायोलॉजी के बारे में बात कर रहे हैं। अगर आपने मज़ीद डिटेल जाननी है तो ऊपर दिए गए लिंक पे क्लिक करें। और अगर आपने ये नेक्स्ट वीडियो में आगे जाते हुए आप किसी और टॉपिक पे बात कर रहे हैं तो उस पर आप लिंक डाल सकते हैं। इस तरह से आप आगे आगे जाते जाते लिंक डाल सकते हैं।
तो आपने जहाँ पे लिंक डालना है वहाँ पे करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद प्लस के निशान पे क्लिक करना है और लिंक पे ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपने अपनी वेबसाइट के उस पेज का जो आप यहाँ पे लिंक करवाना चाह रहे हैं उसका निकालना है पेस्ट, उसको करना है अप्लाई और सेव। जैसे ही आप अप्लाई और सेव करेंगे आपका लिंक जो है वो आपकी यूट्यूब वीडियो पे ऐड हो जाएगा और उसके बाद आप यहाँ से अपनी वेबसाइट पे ट्रैफिक जनरेट कर पाएंगे। दोस्तों एक बात मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो ये बता दूं कि प्लस के निशान पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो सबसे नीचे ये लिंक है, ये लिंक का ऑप्शन हर किसी के पास जो विजिबल नज़र नहीं आता। ये सिर्फ उन लोगों को विजिबल नज़र आएगा जिनका चैनल जो है वो मोनिटाइज हुआ हुआ है या अप्रूव्ड चैनल है। ऐसे लोग जिनका अभी वॉच टाइम जो है वो 4000 आवर का पूरा नहीं हुआ या जिन लोगों का 1000 सब्सक्राइबर पूरा नहीं हुआ और वो अप्लाई नहीं कर पाए मोनेटाइजेशन के लिए या वो मोनेटाइजेशन के क्राइटेरिया में नहीं आते, तो उनका लिंक का ऑप्शन नज़र तो आएगा लेकिन विजिबल नहीं होगा। वो उसके लिए अपनी वेबसाइट को एसोसिएट करने के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले अपने अपने चैनल पे काम करना है, उसको मिनिमम लेवल पे अपने उसको करना है मोनेटाइज, उसके बाद आपने इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों हमारी आज की वीडियो का इख्तिताम हुआ जाता है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी अपनी राय ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में दीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।